Hello, मैं prashant आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल equity community में स्वागत करता हूं। तो आज के इस वीडियो में हम देखेंगे एक ज़बरदस्त इंट्राडे trading strategy, और ये जो इंट्राडे trading strategy आज के इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूँ वो काफ़ी सिंपल है, कोई भी उसको आसानी से यूज कर सकता है, उसमें कोई भी कॉम्प्लिकेशंस नहीं है और एट the same time वो बहुत सटीक और पावरफुल भी है, जिसका इस्तेमाल आप ट्रेडिंग में आसानी से कर सकते हैं और वो आपको ट्रेड को काफ़ी हद तक प्रॉफिटेबल बना के देगा। तो चलिए देखते हैं इंट्राडे स्ट्रेटजी क्या है और उसके बेसिस पे हम ट्रेड कैसे ले सकते हैं, वो हमें प्रॉफिट बनाने में कैसे हेल्प कर सकता है। तो यहाँ पे अब हम चार्ट पे आ गए और देख सकते हैं यहाँ पे आपका निफ्टी का फाइव मिनट वाला टाइम फ्रेम वाला चार्ट है। तो यहाँ पे सबसे पहले टाइम फ्रेम को लेके लोगों के मन में डाउट रहता है, तो यहाँ पे मैं आपको क्लियर कर दूं, हम इंट्राडे ट्रेडिंग के ऊपर बात करें तो यहाँ पे आप फाइव मिनट या फिर फिफ्टीन मिनट, ये दो टाइम फ्रेम का इस्तेमाल आप आसानी से कर सकते हैं, क्योंकि मैक्सिमम लोग यही दो टाइम फ्रेम में इंट्राडे ट्रेडिंग करते हैं। तो टाइम फ्रेम आप चाहो तो फिफ्टीन मिनट भी ले सकते हो या फिर फाइव मिनट भी ले सकते हो, ज़्यादा प्रेफर आप फाइव मिनट को ही कर सकते हो। उसके बाद ये जो trading strategy मैं बताने जा रहा हूँ, इसके जरिए आप निफ्टी में भी ट्रेड कर सकते हैं, बैंक निफ्टी में भी ट्रेड कर सकते हैं और इवन स्टॉक्स में भी ट्रेड कर सकते हैं। और वैसे स्टॉक्स को पिक कीजिए जहां पे आपको भरोसा हो, जो कि आपका दिग्गज स्टॉक्स है, उस स्टॉक्स में इस स्ट्रेटजी के बेसिस पे आप इंट्राडे ट्रेडिंग कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं हमारा स्ट्रेटजी क्या है। तो यहाँ पे हम जो स्ट्रेटजी की शुरुआत करें, हम फर्स्ट ऑफ अगस्त से मार्केट को एनालाइज करेंगे टिल आज के डेट के अकॉर्डिंग, यानी एटीन्थ ऑफ अगस्त। और इस एटीन डेज में देखेंगे कि जितने भी ट्रेडिंग सेशंस आए हैं उसमें मुझे कितना ट्रेड मिला है और जो भी ट्रेड मिला है कितने में प्रॉफिट हुआ और कितने में नुकसान हुआ, उन सबको यहाँ पे हम थ्रोली एनालाइज करने जा रहे हैं। अब यहाँ पे हमारा स्ट्रेटजी क्या है, हम यहाँ पे फर्स्ट ऑफ अगस्त से ट्रेड कर रहे हैं। तो यहाँ पे जो हमने स्ट्रेटजी बनाया है, previous day previous trading session जो भी है उसके हाईएस्ट पॉइंट को हम मार्क कर लेंगे और हम लोएस्ट पॉइंट को मार्क करेंगे। सिर्फ हम हाई और लो को मार्क करते हुए हम यहाँ पे trading strategy फॉर्म करेंगे। इसलिए मैंने बोला था ये trading strategy काफ़ी सिंपल है। तो यहाँ पे हम फर्स्ट ऑफ अगस्त को हमें क्या ट्रेड लेना, उससे पहले लास्ट ट्रेडिंग सेशन है, इसका हाईएस्ट पॉइंट ये है, हमने इसको मार्क कर लिया, और इसका लोएस्ट पॉइंट ये है, हमने इसको भी मार्क कर लिया। अब हमें देखना है कि आज का जो ट्रेडिंग सेशन है क्या इसके हाईएस्ट पॉइंट को आइदर सपोर्ट बना रहा है या फिर रेजिस्टेंस बना रहा है, या फिर इसके लोएस्ट पॉइंट को सपोर्ट बना रहा है या फिर रेजिस्टेंस बना रहा है। मतलब एनी how जो हाईएस्ट और लोएस्ट पॉइंट है उसको किसी भी कंडीशन में रिस्पेक्ट कर रहा है या फिर नहीं कर रहा है। तो यहाँ पे अगर आप देखें तो प्राइस आपका इससे ऊपर ओपन हुआ था, यानी प्राइस आपका गैप अप ओपन हुआ था, लेकिन ऊपर सस्टेन नहीं किया। यहाँ पे सेलर्स ने एंट्री मारा और प्राइस नीचे आया, और जो इसका हाईएस्ट पॉइंट था यहाँ पे इसने क्या लिया, यहाँ पे इसने सपोर्ट लिया है। मतलब क्या किया है, इसके हाईएस्ट पॉइंट को यूज किया है, कैसे, एज ए सपोर्ट लेवल। अब यहाँ पे हमने देख लिया कि इसका हाईएस्ट पॉइंट को सपोर्ट लेवल बना दिया है और यहाँ से बायर्स एक्टिव है। तो जैसे ये कैंडल क्लोज हुआ हम इस लेवल के करीब, यानी ये जो लेवल है आपका seventeen thousand two twenty five के करीब, यहाँ पे क्या करेंगे हम बाई साइड की तरफ अपना एंट्री लेंगे। अब यहाँ पे देखिए काफी सिंपल है, कुछ नहीं करना। हमने क्या किया, प्रीवियस डे के हाई को मार्क कर दिया और हमने देखा कि इसको रिस्पेक्ट कर रहा है या नहीं कर रहा। हमने देखा कि प्राइस ऊपर ओपन हुआ था लेकिन नीचे आके इसको सपोर्ट लेवल बनाया और जैसे हमने कंफर्मेशन मिला कि ये सपोर्ट लेवल बना, हम इस लेवल पे एंट्री करेंगे और इसका जो भी लोएस्ट पॉइंट है वो हमारा एस एल यानी स्टॉप लॉस के रूप में काम करेगा। और उसके बाद टारगेट प्राइस की अगर हम बात करें तो प्रीवियस स्विंग हाई या स्विंग लो को भी आप टारगेट के रूप में काउंट कर सकते हैं, नहीं तो साइकोलॉजिकल लेवल हम यहाँ पे जो एंट्री ले रहे हैं बाई साइड की तरफ seventeen thousand two twenty five के लेवल पे, तो अगला साइकोलॉजिकल लेवल है आपका सेवनटीन थाउजेंड थ्री हंड्रेड और सेवनटीन थाउजेंड थ्री फिफ्टी, ये तो हमारा टारगेट प्राइस बन जाएगा। ये हमारा टारगेट वन होगा और ये हमारा टारगेट टू होगा। तो अगर आप इसको और अच्छे से देखें तो सेम डे आपको क्या किया है, इसने आपको सेवनटीन थाउजेंड थ्री फिफ्टी के लेवल को भी हिट कर दिया, यानी हमारा जो टारगेट प्राइस था सेवनटीन थाउजेंड थ्री हंड्रेड और सेवनटीन थाउजेंड थ्री फिफ्टी दोनों को इसने हिट कर दिया है। और देख सकते हैं यहाँ पे मुझे ज़बरदस्त प्रॉफिट मिलता हुआ दिखा है इंट्राडे में। यहाँ पे हमने स्टार्टिंग में ही ट्रेड लिया था और मार्केट क्लोज होने से लगभग पंद्रह बीस मिनट पहले ही हमारा सेकेंड टारगेट प्राइस भी हिट हो गया, यानी तो चाहे तो उससे पहले भी आप यहाँ पे एग्जिट कर सकते हैं, तो अपने हिसाब से आप यहाँ पे निकल सकते हैं, लेकिन इसने टारगेट प्राइस को हिट किया और अच्छा खासा प्रॉफिट बना के दिया है। उसके बाद हम आते हैं नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन यानी सेकेंड ऑफ अगस्त को। अब इस दिन हमें क्या करना, फर्स्ट ऑफ अगस्त के हाईएस्ट पॉइंट को मार्क करना है और लोएस्ट पॉइंट को मार्क करना है। अब देखिए प्राइस आपका थोड़ा सा नीचे ओपन हुआ है और हाईएस्ट और लोएस्ट पॉइंट के बीच में ही ट्रेड करता रह गया है, तो ना ही इसको रेसिस्टेंस लेवल फॉर्म किया है और ना ही इसको सपोर्ट लेवल फॉर्म किया है, या फिर ना ही इसको रेजिस्टेंस ना ही इसको सपोर्ट, मतलब हाई और लो को कोई यूज ही नहीं किया, इसके लिए कोई काम का लेवल वो था ही नहीं, तो इसके लिए काम का लेवल नहीं था। तो इस दिन हम क्या करेंगे, ट्रेडिंग अवॉइड करेंगे, यहाँ पे हम ट्रेड नहीं लेंगे। हम सिंपल सा स्ट्रेटजी ले रहे हैं, प्रीवियस डे के हाई को या फिर लो को किसी एक को रिस्पेक्ट करना चाहिए, उस लेवल पे आके रुकना चाहिए या फिर उस लेवल को कुछ ना कुछ बनाना चाहिए, सपोर्ट या फिर रेजिस्टेंस, तभी हम ट्रेड लेंगे, अदरवाइज हम ट्रेड नहीं लेंगे। और ये भी ध्यान रखना है कि हम यहाँ पे फर्स्ट ऑफ हाफ में ही ट्रेड लेंगे, यानी जो भी ट्रेड लेंगे ट्वेल्व पी एम से पहले ही ट्रेड लेंगे। प्रॉफिट के लिए हम लंबा वेट कर सकते हैं, लेकिन जो ट्रेड का एग्जीक्यूशन होगा वो बारह बजे से पहले ही होगा। बारह बजे के बाद अगर ये मेरे सपोर्ट या फिर रेजिस्टेंस को रिस्पेक्ट करता है या कुछ भी करता, वो मेरे काम का चीज़ नहीं है। मेरे काम का चीज़ है बारह बजे से पहले, यानी फर्स्ट हाफ में ही जो करना इसको करेगा। अगर फर्स्ट हाफ में नहीं किया तो सेकेंड हाफ में फिर मेरे काम का मतलब नहीं रह जाता है। तो फिर हमें सेकेंड ऑफ अगस्त को कोई ट्रेड नहीं लेना। फिर हम थर्ड ऑफ अगस्त पे आ रहे हैं, देख रहे हैं कि यहाँ पे कुछ हुआ है या फिर नहीं हुआ है।
इसके हाईएस्ट पॉइंट को यहाँ पे हमने मार्क कर दिया और इसके लोएस्ट पॉइंट को हमने यहाँ पे मार्क कर दिया। अब देखिए प्राइस आपका गैप अप ओपन हुआ, ऊपर गया और इसके हाई के करीब आते आते बायर्स का स्ट्रेंथ यहाँ पे कम हो गया, मतलब इसके हाई का जो लेवल है इसको यूज किया है एज अ रेसिस्टेंस। कई बार क्या होगा कि एग्जैक्ट इसके हाईएस्ट पॉइंट को टच नहीं करेगा, आपका उसके करीब भी रहेगा तो उसको रेजिस्टेंस के रूप में ही काउंट किया जाता है, क्योंकि कई बार रेजिस्टेंस लेवल से थोड़ा पहले ही हमें सेलिंग प्रेशर देखने को मिल जाता है। और यहाँ पे देख सकते हैं ये जो रेड कैंडल है वो ग्रीन कैंडल को पूरी तरीके से टेक ओवर कर लिया, यानी सेलर्स के स्ट्रेंथ को डिनोट कर दिया। तो हम यहीं पे क्या करेंगे, एंट्री लेंगे। और इससे पहले हमने देखा कि एक साइकोलॉजिकल लेवल भी है, कौन सा है, सेवनटीन थाउजेंड थ्री फिफ्टी का। तो यहाँ पे हम ये लेवल ब्रेक होने का वेट करेंगे। जैसे ही सेवनटीन थाउजेंड थ्री फिफ्टी का लेवल ब्रेक होगा हम यहाँ पे सेल साइड की तरफ एंट्री लेंगे। स्टॉप लॉस मेरा ये बन जाएगा और टारगेट प्राइस की बात करें तो फर्स्ट टारगेट प्राइस ये, सेकेंड टारगेट प्राइस आपका ये लेवल के करीब बन जाएगा, जिसको इसने आसानी से हिट कर दिया, यानी seventeen thousand two twenty five मेरा अल्टीमेट टारगेट प्राइस होगा। या नहीं तो आप चाहो तो सेवनटीन थाउजेंड टू फिफ्टी के लेवल पे भी प्रॉफिट बुक करके निकल सकते हो, क्योंकि यहाँ पे मुझे ऑलरेडी सौ पॉइंट का प्रॉफिट मिल जाएगा, वो भी फर्स्ट हाफ में ही। तो देख सकते हैं हमने तीन ट्रेडिंग सेशंस देखा जहां पे मुझे एक दिन ट्रेड अवॉइड करना पड़ा और दो दिन मुझे यहाँ पे ट्रेड आसानी से मिल गया है। अब यहाँ पे हम नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशंस पे आते हैं, यानी फोर्थ ऑफ अगस्त पे आते हैं। अब देखिए इस दिन क्या हुआ, उससे पहले दिन का ये हाईएस्ट पॉइंट है और ये लोएस्ट पॉइंट है। प्राइस गैप अप ओपन हुआ है और नीचे आया है और क्या किया है, ये जो इसका रेजिस्टेंस लेवल था इसको ब्रेक किया विथ स्ट्रॉन्ग रेड कैंडल, यानी इसको इसने कोई रिस्पेक्ट नहीं दिया है, तो यहाँ पे हम कोई ट्रेड नहीं लेंगे। अब देखिए प्राइस नीचे आया और ये जो आपका लोएस्ट पॉइंट था इससे नीचे गया, इससे नीचे जैसे गया यहाँ पे बायर्स एक्टिव होते हुए देखे और इसी को एज अ यहाँ पे सपोर्ट लेवल बना दिया। लेकिन ये कब बनाया, बारह बजे के बाद। और मैंने बोला है कि हमें जो भी ट्रेड लेना बारह बजे से पहले ही लेना, यहाँ पे ट्रेड हमें अवॉइड करना, इसलिए यहाँ पे हम क्या करेंगे, सारा कुछ स्ट्रेटजी आने के बावजूद भी हम ट्रेडिंग अवॉइड करेंगे। तो आपको जो काम करना फर्स्ट हाफ में ही काम करना, क्योंकि फर्स्ट हाफ में ये जो प्रीवियस डे का हाई लो का लेवल रहता है वो ज़्यादा रिस्पेक्ट होता हुआ दिखता है। सेकेंड हाफ में फिर उसका ज़्यादा कोई इंपॉर्टेंस रह नहीं जाता, फिर जो भी मोमेंटम आता है बायर्स और सेलर्स का उसके बेसिस पे प्राइस मूव करता है। तो एक और दिन हमें ट्रेडिंग यहाँ पे अवॉइड करना होगा। उसके बाद हम एक और ट्रेडिंग सेशंस पे आते हैं नेक्स्ट फिफ्थ ऑफ अगस्त। उससे पहले हम क्या करते हैं, फोर्थ ऑफ अगस्त के हाई और लो को मार्क कर लेते हैं। तो हाईएस्ट पॉइंट आपका लगभग ये हो गया और लोएस्ट पॉइंट की बात करें तो ये हो गया।
अब देखिए प्राइस यहाँ भी आपका स्लाइटली गैप अप ओपन हुआ है और इसके करीब गया है, यानी जो इसका आपका रेसिस्टेंस लेवल था, जो इसका हाईएस्ट पॉइंट था, उसके करीब गया है। एग्जैक्ट टच नहीं किया लेकिन उसके करीब गया है, और उसके करीब जाने पे भी ये इसको क्या फॉर्म कर रहा है, रेजिस्टेंस के रूप में फॉर्म कर रहा है। क्योंकि जरूरी नहीं है कि रेजिस्टेंस को टच करेगा, कई बार उससे नीचे भी क्या करता है, वहां से सेलिंग प्रेशर आता है और नीचे गिरना स्टार्ट हो जाता है। तो जैसे ही नीचे गिरना स्टार्ट होगा, यहाँ पे हमने एक साइकोलॉजिकल लेवल भी देखा जो कि आपका है सेवनटीन थाउजेंड फोर फिफ्टी। तो जैसे ही इस लेवल को ब्रेक करके नीचे आएगा, हम यहाँ पे सेल साइड की तरफ जाएंगे। पहला टारगेट यही हो जाएगा सेवनटीन थाउजेंड फोर हंड्रेड, और दूसरा टारगेट प्राइस की अगर हम बात करें तो सेवनटीन थाउजेंड थ्री फिफ्टी या फिर प्रीवियस जो भी स्विंग लो है देख सकते हैं इसके करीब है, तो ये मेरा दूसरा टारगेट प्राइस हो जाएगा। उसके बाद ग्रेजुअली आप स्विंग लो के लिए जा सकते हैं। देखते हैं सेम डे इसने टारगेट को हिट किया है कि नहीं किया। फोर हंड्रेड को तो आसानी से हिट कर दिया और इनफैक्ट आपका सेवनटीन थाउजेंड थ्री फिफ्टी के लेवल को भी इसने आसानी से हिट कर दिया है। यानी दोनों टारगेट प्राइस यहाँ पे मेरा हिट हो गया। और यहाँ पे भी हमने जो ट्रेड लिया है वो फर्स्ट हाफ में ही ट्रेड लिया, फर्स्ट हाफ के बाद हमने यहाँ पे कोई ट्रेड नहीं लिया है। तो यहाँ पे आपने देखा कि कितनी आसानी से हम सिर्फ प्रीवियस डे के हाई और लो के बेसिस पे यहाँ पे हम ट्रेड ले रहे हैं और वो ट्रेड यहाँ पे मुझे प्रॉफिट बना के दे रहा है। यहाँ पे हम नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशंस पे आते हैं जो कि आपका एट ऑफ अगस्त को। इस दिन देखते हैं क्या कुछ हुआ है। तो प्रीवियस डे का हाईएस्ट पॉइंट आपका ये रहा और लोएस्ट पॉइंट की अगर हम बात करें तो लोएस्ट पॉइंट जो हमारा फॉर्म हो किया है ये हमारा लोएस्ट पॉइंट फॉर्म किया है। प्राइस आपका कहाँ पे ओपन हुआ, इसी के करीब ओपन हुआ और थोड़ा सा नीचे आया और लोएस्ट पॉइंट के करीब आया, यानी लोएस्ट पॉइंट को इसने रिस्पेक्ट किया है और क्या बनाया, ये आपका सपोर्ट बनाया है। अब यहाँ पे भी एग्जैक्ट टच नहीं किया, इसे थोड़ा सा ऊपर ही वापस लौट गया, लेकिन इसके करीब आने पे भी हम क्या मानेंगे कि यहाँ पे सपोर्ट लेवल फॉर्म किया है। अब कब एंट्री लेंगे, यहाँ पे एक साइकोलॉजिकल लेवल भी आपका सेवनटीन थाउजेंड फोर हंड्रेड है। जैसे इसके ऊपर निकलेगा यहाँ पे हम एंट्री लेंगे। टारगेट प्राइस की बात करें सेवनटीन थाउजेंड फोर फिफ्टी और सेवनटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड ये मेरा टारगेट प्राइस बन जाएगा। यानी प्रीवियस स्विंग हाई की बात करें तो ये आपका seventeen thousand four seventy five है, तो यहाँ पे भी आप चाहो तो प्रॉफिट बुक कर सकते हो। और उसके बाद ऊपर गया और ये दोनों टारगेट प्राइस को मेरे हिट कर दिया है और इसका जो भी लोएस्ट पॉइंट है ये मेरा एस एल के रूप में काम करेगा। तो स्टॉप लॉस भी यहाँ पे आप काफी आसानी से लगा सकते हैं। तो यहाँ पे हमने एंट्री लिया और इसका लोएस्ट पॉइंट जो भी है वो आपका स्टॉप लॉस के रूप में काम करता हुआ दिखेगा और यहाँ पे भी मेरे टारगेट प्राइस को इसने आसानी से हिट कर दिया। अब इसके बाद हम आते हैं नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन जो कि आपका है टेंथ ऑफ अगस्त को। इस दिन अगर आप बात करें तो उससे प्रीवियस डे का हाईएस्ट पॉइंट आपका ये रहा। लोएस्ट पॉइंट की अगर हम बात करें तो लोएस्ट पॉइंट रहा आपका ये।
अब प्राइस ऊपर गया है हाईएस्ट पॉइंट से भी, लेकिन इसके ऊपर टिका नहीं है और यही जो लेवल है वो मेरा क्या फॉर्म कर दिया है, ये लेवल मेरा अच्छा खासा रेजिस्टेंस लेवल बन गया है। और यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसके करीब यानी seventeen thousand five twenty five के करीब हम यहाँ पे सेल साइड की तरफ पोजीशंस लेंगे और ये जो पॉइंट रहेगा मेरा एस एल के रूप में काम करेगा। स्टॉप लॉस भी सब में देखेंगे काफी छोटा स्टॉप लॉस बन रहा है, मतलब रिस्क रिवॉर्ड रेशियो भी मेरा काफी ठीक ठाक है यहाँ पे। और देख सकते हैं प्रीवियस सपोर्ट लेवल हमारा ये है, यानी seventeen thousand four seventy five मेरा फर्स्ट टारगेट प्राइस बनेगा और सेकंड टारगेट प्राइस की बात करें तो ये लेवल हो जाएगा जो कि है seventeen thousand four twenty five और इसके बीच में हम सेवनटीन थाउजेंड फोर फिफ्टी को भी एक टारगेट प्राइस के रूप में काउंट कर सकते हैं। और देखिए लगभग ये आपका फोर फिफ्टी के लेवल को टच किया, यानी दो टारगेट प्राइस यहाँ पे मेरा आसानी से हिट हो जाएगा, तीसरा रह जाएगा। नहीं तो आप यहाँ पे चाहो तो ट्रेलिंग एस एल का भी इस्तेमाल कर सकते हो, जहां पे आपने जो भी प्रॉफिट मिल रहा है उसको सिक्योर करते चल सकते हो और ऐसे मोमेंटम से आप आसानी से प्रॉफिट निकाल सकते हो। फिर सेकेंड हाफ में प्राइस कहाँ गया उससे हमें ज़्यादा कोई मतलब नहीं है। यहाँ पे भी हमें अपॉर्चुनिटी मिला सेल साइड की तरफ, लेकिन हम नहीं जाएंगे क्योंकि हमें जो भी ट्रेड लेना है वो कब लेना, फर्स्ट हाफ में ही ट्रेड लेना है। उसके बाद हम नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशंस की बात करें तो यहाँ पे मार्केट आपका गैप अप ओपन हुआ, प्रीवियस डे का हाई लो का कोई यहाँ पे मतलब बनता ही नहीं है। उसके बाद आपका नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन यानी सिक्सटीन्थ ऑफ अगस्त को भी ये आपका काफ़ी ज़्यादा ऊपर ओपन हुआ है, यहाँ पे भी प्रीवियस डे का हाईएस्ट लोएस्ट पॉइंट का कोई मतलब बनता नहीं है। तो यहाँ पे अगर हम सेवनटीन ऑफ अगस्त की बात कर लें, उससे पहले हम सिक्सटीन ऑफ अगस्त के हाईएस्ट पॉइंट को मार्क कर लेते हैं और लोएस्ट पॉइंट को भी मार्क कर लेते हैं। अब देखिए price slightly gap up open हुआ है और जो हाई बनाया था उसको यहाँ पे रिस्पेक्ट किया है और उसको यहाँ पे क्या फॉर्म किया है, रेसिस्टेंस लेवल बना दिया है। अब प्राइस इसके ऊपर निकला है और जैसे इसके ऊपर गया है हमारा एक साइकोलॉजिकल लेवल भी ब्रेक हुआ है सेवनटीन थाउजेंड एट फिफ्टी का, यानी तो यहाँ पे आप seventeen thousand eight seventy five for the safety reason यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट कर सकते हैं। अब यहाँ पे आपको एक और चीज़ देखना है कि जो साइकोलॉजिकल लेवल है एटीन थाउजेंड उसके करीब यहाँ पे हम आ गए हैं, तो थोड़ा सा सावधानी रहना है और यहाँ पे हमें काफ़ी स्ट्रिक्ट और स्मॉल टारगेट प्राइस के लिए जाना है। तो पहला टारगेट प्राइस मेरा होगा सेवनटीन थाउजेंड नाइन हंड्रेड करीब, उसके बाद सेवनटीन थाउजेंड नाइन फिफ्टी और फिर seventeen thousand nine seventy five, इन सारे टारगेट प्राइस के लिए आप जा सकते हैं। तो देखिए जो पहला टारगेट प्राइस था मेरा सेवनटीन थाउजेंड नाइन हंड्रेड उसको भी हिट कर दिया और दूसरा टारगेट प्राइस को भी हिट कर दिया, तीसरा हिट नहीं हुआ। तो यहीं भी हम प्रॉफिट बुक करके निकल जाएंगे, या नहीं तो अगर आप ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का इस्तेमाल भी करेंगे तो आपको यहाँ पे अच्छा खासा प्रॉफिट मिलता हुआ दिख जाएगा। तो इस तरीके से हम क्या कर रहे हैं, हम ज़्यादा कोई कॉम्प्लिकेशंस नहीं कर रहे हैं, सिर्फ प्रीवियस डे के हाई और लो को मार्क कर रहे हैं और उसके बेसिस पे ट्रेड ले रहे हैं। और ये और काम कब करता, जब आपका मार्केट ट्रेंडिंग हो, यानी मार्केट कोई एक ट्रेंड में हो, चाहे वो आपका अप ट्रेंड में हो या फिर डाउन ट्रेंड में हो, कोई एक अगर मार्केट ट्रेंड पकड़े हुए है तो ये स्ट्रेटजी और ज़्यादा सक्सेसफुल होता है और ज़्यादा अच्छे से काम करता है। नहीं तो अगर आपका मार्केट रेंज बाउंड भी है उसमें भी ये काम करता है। बस मार्केट अगर आपका बहुत ज़्यादा गैप अप या गैप डाउन ओपन हो रहा है तो वहाँ पे आपको ज़्यादा एंट्री लेने का अपॉर्चुनिटी नहीं मिलता है। बाकी आप यहाँ पे आसानी से ट्रेड ले सकते हैं। आज के डेट की अगर हम बात करें तो यहाँ पे भी लगभग हमें देख सकते हैं ये आपका एक हाई है प्रीवियस डे का, और लोएस्ट पॉइंट की अगर हम बात करें तो लगभग यही आपका लोएस्ट पॉइंट बना है। तो प्राइस आपका ऊपर गया है और एग्जैक्ट तो नहीं लेकिन हाईएस्ट पॉइंट के करीब गया है, तो इसको भी आप बोल सकते हैं काफ़ी हद तक कि आपका रेसिस्टेंस लेवल का फॉर्मेशन किया प्रीवियस डे के हाई को। और उसके बाद हमारा एक साइकोलॉजिकल लेवल भी है सेवनटीन थाउजेंड नाइन फिफ्टी। तो जैसे इसके नीचे आएगा हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं, सेल साइड की तरफ जा सकते हैं। पहला target price seventeen thousand nine twenty five और फिर सेवनटीन थाउजेंड नाइन हंड्रेड, या फिर आप देख सकते हैं इसको आप रख सकते हैं टारगेट के रूप में, और उसके बाद अगला टारगेट प्राइस आप इसके लोएस्ट पॉइंट पर रख सकते हैं जिसको हिट नहीं किया। यानी यहाँ पे भी अगर हम ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का इस्तेमाल करते हैं तो ज़्यादा कुछ नहीं, लेकिन यहाँ पे मुझे लगभग तीस से पचास पॉइंट का प्रॉफिट आसानी से मिलता हुआ दिख जाएगा। तो जो भी हमने स्ट्रेटजी यूज़ किया, हमने रैंडमली अभी से लेके यानी फर्स्ट ऑफ अगस्त से लेके एटीन ऑफ अगस्त का डेट को लिया है और हमने देखा है कि एक स्ट्रेटजी भी फेल नहीं हुआ, जहां पे भी हमने ट्रेड लिया वो सारा सटीक हुआ। लेकिन यहाँ पे आप इस तरह का रिजल्ट की उम्मीद मत कीजिए, आप यहाँ पे सेवेंटी परसेंट का एक्यूरेसी मान के चलिए। यानी अगर आप दस ट्रेड लेंगे तो उसमें से सात ट्रेड ही प्रॉफिट दे सकता है और तीन ट्रेड में आपको लॉस भी उठाना पड़ सकता है। तो इस तरह के मेंटेलिटी के साथ चलिए। और जो भी ट्रेड लेना आपको एक और ध्यान देना कि ट्वेल्व पी एम यानी बारह बजे से पहले ही लेना है। बस आपको यही कुछ चीज़ें ध्यान रखना, बाकी आप इसके बेसिस पे आसानी से ट्रेड ले सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं ये जो स्ट्रेटजी है इंट्राडे के लिए ये आपको समझ में आ गया होगा, इसमें कोई कॉम्प्लिकेशंस नहीं था। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।